वीरेंद्र चौधरी कह रहे चल बे साले, तू चल आउट मेरी वॉल से, अगर तुम्हें समझ आता है तो। तूने क्या किया है वीरेंद्र चौधरी? उसमें कुछ लोगों को मिर्ची लग रही थी जब जब उसने आ, मेरा मोदी जी का और मनोहर लाल जी हरियाणा के मुख्यमंत्री जी का पोस्टर पिछली बार जो वो साउथ अफ्रीका चोटी पे गया था तो उसने पोस्टर इस तरह से लहराया और वो फोटो सब जगह पे डाली उसने। आ, तिरंगे झंडे के बाद उसने हमारा पोस्टर दिखाया। और जब शर्म करो घटिया लोगों, जिसने भी रोहतास की लहरी को गालियाँ निकाली, आज वो उस बच्चे का हौसला डाउन करते हो, शर्म करो। तुम लोगों ने क्या किया? मुझे बहुत सारे लोग समझाते हैं, अरे आप राजनेता हो, आपको किसी को गाली नहीं निकालनी चाहिए, आपको गंदा नहीं बोलना चाहिए, आपको गुस्सा नहीं करना चाहिए। क्यों भाई, क्यों नहीं करना चाहिए मुझे गुस्सा? मक्खियां मारता है घर में बैठ के, तुम क्या करते हो घटिया? शर्म आती है तुम्हारे जैसे लोगों पे। कहता चल बे, मेरा फेसबुक आईडी है, मेरा फेसबुक पेज है और इस पे मैं नहीं चल बे, तू चल बे। तुझे नहीं पसंद है तो तू साइड में हो, चल यहां से निकल। दोबारा कमेंट किया ना तो तुम्हें मैं अच्छे से मैं जवाब देती हूं, मैं बताती हूँ कैसे कमेंट करते हैं। चल बे, मेरी आईडी से मेरे पेज पे तू कैसे कहेगा चल बे? तुझे नहीं देखना तो मत देख। सालो तुम्हारी औकात नहीं है रोहतास की लहरी का मुकाबला करने की। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाला युवा है वो, तुम क्या हो? क्या किया तुमने जीवन में, क्या किया है? जवाब दो मुझे। कहता है चल बे, शर्म आती है तुम्हारे जैसे लोगों पे। और जितने भी लोग मेरे मेरे को यहाँ पे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इस वीरेंद्र चौधरी को जवाब दो और इससे पूछो कि इसने कैसे लिखा चल बे। ऐसे लोगों को जवाब देना है। सोशल मीडिया ही आजकल सब कुछ है, यहाँ पे आप कुछ भी लिख दो, कैसे लिख दोगे आप कुछ भी? जवाब देना पड़ेगा। और मैं तो जवाब मांगूंगी, बिल्कुल मांगूंगी। और कोई भी कुछ भी गंदा लिखता है मुझे तो जरूर जवाब मांगूंगी, कंप्लेंट भी करूंगी। सालो तुम्हारा ये बंद, जिस से तुम जिस पेज जिस आईडी से कर रहे हो ना, ये गंदा लिखा तो तुम बंद हो जाओगे यहाँ पे। तुम्हें लिखने की आज़ादी नहीं है यहाँ पे किसी के बारे में कुछ भी गंदा। हाँ तो मैं ये कह रही थी आज मैं शिकायत के मूड में हूँ, बिल्कुल हूँ भाई। किसी का क्या ले लिया मैंने? जब मैंने मैं लड़ी, मुझे झगड़ा करना पड़ा किसानों के लिए उस सेक्रेटरी से, तो मुझे ही गालियां निकाली लोगों ने, मुझे गालियां निकाली, मुझे गंदा, फिर मुझे गालियां निकालना। तुम भी उसी का हिस्सा हो, तुम लोग जो हो, तुम्हारे साथ भी ऐसी सिचुएशन आती है। वो भी एक किसान का बेटा है। किसान किसान बहुत करते हो ना, किसान के लिए ये नहीं किया, वो नहीं किया, मैं करती हूँ, आर्टिस्ट हूँ, अपने आर्टिस्ट कलाकार का गला घोट के मैंने राजनीति में मतलब जो चीज़ें की, क्योंकि टाइम दिया बहुत सारा, लोगों से जुड़ गई तो उनके लिए काम करना था, जिम्मेदारी बन गई मेरी। लेकिन कलाकार के रूप में थोड़ा काम कर पाई। लेकिन उधर जब मैं कलाकार के रूप में काम कर रही हूँ तो कुछ लोग मुझे ताने मारते, Bigboss में चली गई, ओहो Bigboss में आने के बाद ये तो बदल गई, Bigboss में जाने, मैं नहीं बदली, मैं वैसी ही हूँ, जो पहले करती थी वही आज करती हूँ। मेरी विधानसभा भी संभालती हूँ, लोगों को भी संभालती हूँ, मैं नहीं बदली हूँ। लोग कहते हैं वीडियो बनाती है, डांस करती है, नाचती है, हाँ अपने घर में करती हूँ, तुमको नहीं देखना तो मत देखो, मैं कहीं मुजरा नहीं कर रही हूँ जाके, आर्टिस्ट के रूप में काम कर रही हूँ। मेरी हॉबी है डांस करना, मेरी हॉबी है गाना गाना, कलाकार हूँ मैं और करूँगी। प्रशांत वरा इनेलो BJP मुर्दाबाद, कोई कहता है इनेलो मुर्दाबाद, कोई BJP मुर्दाबाद, कोई कांग्रेस मुर्दाबाद। अरे इंसानियत भी तो कुछ होती होगी। साले कमीनों, जिस जिसने कमेंट किया है ना गंदा, उनसे कहती हूँ एक रुपया भी अगर तुम देते हो ना रोहतास खिलेरी को, तुम्हारे जैसे ये घटिया जो कमेंट करने वाले हैं, एक एक रुपया भी देते हो ना तो भी रोहतास खिलेरी के लिए बहुत है। जमा करो पैसा, eight six zero seven six seven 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 ये नंबर है, इस नंबर पे संपर्क करो। और और ज़्यादा ही खुजली हो रही है तो मैं रोहतास खिलाड़ी का अकाउंट नंबर भेज देती हूँ, उसमें पैसे डलवाओ। मेरे लिए चलिए, मैं Bigboss में आने के बाद मेरे लिए आ, जिस तरह के कमेंट्स स्टार्टिंग में आए, मैंने Bigboss में खेला, जो भी खेला, चाहे कुछ भी खेला हो, मैंने अपने हिसाब से खेला, उसमें अच्छा लगा ठीक है, नहीं अच्छा लगा उसमें आलोचना भी हुई है, होती है और प्रशंसा भी होती है, वो चीज़ें अलग हो जाती है। लेकिन बाद में आने के बाद जो चीज़ें कर रही हूँ, Bigboss से निकलने के बाद हाय ये हो गई वो हो गई, ये बुढ़िया को शर्म नहीं आती। क्यों भाई, मैं काम कर रही हूँ तो उसमें बुढ़ापे और जवानी से क्या मतलब है? शर्म आती है मुझे ऐसे लोगों पे। कोई मेरी बेटी को बीच में ले आते, कोई मेरे परिवार को ले आते, कोई मेरे दोस्त को ले आते हैं। शर्म नहीं आती, बुढ़ापा आ गया है, एक्टिंग कर रही है। क्यों भाई, बुढ़ापे में एक्टिंग नहीं होती, बुढ़ापे में काम नहीं होता, बुढ़ापे में फिल्में नहीं होती क्या, बुढ़ापे में गाने नहीं होते? शर्म तुम लोगों की सोच पे आती है मुझे। मैं करती हूँ, गाली निकालने की हिम्मत भी रखती हूँ, जवाब देने की हिम्मत भी रखती हूँ। जो लोग गलत बोलते हैं उनको गलत बता भी सकती हूँ, सिखा भी सकती हूँ, और जवाब देना बहुत अच्छे से जानती हूँ, पहले भी दिया आगे भी दे सकती हूँ। और हमारे हैं तो तुम्हारे लिए उन लोगों की ऐसी तैसी करने को भी तैयार हूँ जो लोगों ने तुम्हारे अंदर है गंदा और घटिया कमेंट करने का हौसला है, और वही अपने बच्चों को दे के जाओगे शायद। क्या करोगे, देश को खराब कर रहे हो।
बात करते हैं। BJP सरकार BJP सरकार नहीं आई। अरे वो चार साल बाद, चार साल बाद की बात करते, बेवकूफ आदमी, दिमाग इस्तेमाल कर। मैं ऐसी हूं जब BJP के साथ उस समय जुड़ी थी जब कुछ भी नहीं था हरियाणा में। मुझे उस बात का डर दिखा रहे हो कि BJP की सरकार नहीं आए, आए ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे। हम कार्यकर्ता है, BJP की सरकार रहे ना रहे, हम काम करेंगे BJP में हमेशा के लिए। मेरी पार्टी कभी चेंज नहीं होगी। एस के ज्वेली, एस के ज्वेली नंगड़ थी और नंगड़ ही रह गई। मुझे लगता है तेरी औकात है नंगड़ रहने की। मेरे परिवार ने, मेरे घर ने मुझे सब कुछ दे रखा है, कोई कमी नहीं है। बहुत अच्छे ठाट से रहती हूँ, कोई नंगड़ नहीं हूँ, सारी सुविधाएं हैं मेरे पास। और जीवन में जो कुछ चाहिए जीने के लिए वो सब है, उससे मुझे संतुष्टि है। और मंत्री बनने से या कुछ बहुत बड़ा बनने से जो मिलना था उससे कहीं ज़्यादा मुझे मिला हुआ है, कहीं ज़्यादा। पूरा हिंदुस्तान मुझे जानता है, पूरे देश में मेरा नाम है, sonali phogat को हर कोई जानता है। तो मैं नंगड़ नहीं हूँ, मैंने नाम कमाया है, सेवा की है मैंने, राजनीति में आके मैंने लोगों की सेवा की है। और आज sonali phogat को ऐसा कोई नहीं है नहीं जानता होगा। मैं सबसे ज़्यादा धनवान समझती हूँ अपने आप को।